धन्यवाद सभापति महोदय। मैं आपका ध्यान उन लोगों की तरफ आकृष्ट करना चाहता हूँ जो पेंशनर हैं। ईपीएस पेंशनर 95 की सूची में बहुत लंबित मांगे उन लोगों की देश भर में चल रही है। देश भर में लगभग पैंसठ सत्तर लाख लोग हैं और मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी में लगभग 30 से चालीस हजार लोग ऐसे हैं जो आज भी इस मांग को पूरी होने की बाट जो रहे हैं। सभापति महोदय, इनको जिन्होंने पूरे जीवन भर अपना खून पसीना उस इंस्टीट्यूशन को, संस्था को चलाने के लिए उस मेहनत भर के पूरा जीवन भर लगाया, आज उनको पेंशन के नाम पर 200 से लेकर 3000 रुपया मिलता है। और इस कोविड पैंडेमिक इस कार्यकाल में हम लोग देखें तो उनको चिकित्सा और आम छोटी छोटी सुविधाओं के लिए भी बहुत तकलीफ देखनी पड़ी, जिन्होंने पूरा जीवन उस नौकरी में निकाल दिया। आज वो न अपना मकान बना सकते हैं, न बच्चों की शादी कर सकते हैं, ना छोटी मोटी जरूरत चिकित्सा सुविधाओं के लिए कोई उनको लाभ मिल जाता है, लाभ मिल पाता है। मेरा आपके माध्यम से सरकार से मांग है कि बहुत लंबे समय से इनकी मांगे सरकार के पास पेंडिंग है, इनको आयुष्मान भारत योजना से भी जोड़ देंगे तो इन लोगों को चिकित्सा सुविधा उसके माध्यम से मिल पाएगी और सोशल सामाजिक सुरक्षा की योजना से अगर जुड़ जाएँगे तो इनको थोड़ा लाभ मिल पाएगा। जो चाहे अर्ध सरकारी नौकरी में हो, चाहे डेयरी में हो, माइनिंग में हो, चाहे छोटे मोटे उद्योग में हो, इन्होंने पूरा जीवन भर निकाला है। मेरा आपके माध्यम से सरकार से मांग है कि इनकी लंबित मांगों को पूरा किया जाए ताकि इनको और उनके परिवार को आने वाले समय की सुरक्षा मिल पाए। मैं मैं अपनी तरफ से यही मांग।
ब दिन बढ़ती जा रही है और पेंशन जस की तस। गरीब बुजुर्ग पेंशन धारकों का ख्याल तो कीजिए मोदी जी। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, देश भर के 78 लाख के करीबन पेंशन धारक, उनके परिवारजन आज ईपीएस 95 पेंशन के तहत मात्र हज़ार रुपए तक की पेंशन को लेने को विवश हैं। आप ही मान लीजिए, आप ही लगा लीजिए कि कैसे इस महँगाई के ज़माने में हज़ार रुपए पेंशन से उनका गुजर बसर होगा। ईपीएस 95 पेंशन धारकों की मांग अब सड़क से संसद तक आ पहुँची है और आने वाले बजट सेशन से पूर्व देश भर के पेंशन धारक ईपीएस 95 स्कीम के अंदर जो कवर्ड हैं, उन्होंने सांसदों के यहाँ घेराबंदी शुरू कर दी है। अब पक्ष ही नहीं, विपक्ष के नेताओं को भी यहाँ पर उन्होंने आमंत्रित किया है कि वो हमारी आवाज़ को संसद में उठाएँ। ईपीएस 95 पेंशन धारकों की मांगे क्या क्या हैं, चलिए एक बार जान लेते हैं। एक तो मिनिमम पेंशन पिचहत्तर सौ रुपये, महँगाई भत्ता मंजूर करवाएँ और ये उचित मांग कोश्यारी समिति राज्यसभा की पेटिशन एक सौ सैंतालीस की सिफारिश के अनुसार तीन हजार या उससे अधिक तथा उस पर महँगाई भत्ता दस वर्षों में बढ़ी हुई महँगाई को देखते हुए की गई है। सुप्रीम कोर्ट के चार अक्टूबर 2016 के निर्णय को ध्यान में रखते हुए चार नवंबर 2022 के निर्णय की सही व्याख्या करते हुए वास्तविक वेतन पर उच्च पेंशन के ऑप्शन की सुविधा बिना किसी भेदभाव के एक सितंबर 2014 के पूर्व और उसके बाद के जितने भी ईपीएस 95 पेंशन धारक हैं उनको दी जाए, जिससे उन्हें सही अर्थों में न्याय मिल सके। तीसरी डिमांड है सभी ईपीएस 95 पेंशनर को उनकी पत्नी या फिर पति को मुफ्त मेडिकल सुविधाएं प्रदान की जाएं। चौथी डिमांड है जिन सेवानिवृत्त कर्मचारियों को ईपीएस 95 योजना में शामिल नहीं किया गया है उन्हें उसका सदस्य बनाकर योजना में लाया जाए अथवा 5000 की राशि पेंशन के तौर पर प्रदान की जाए। देश में ऐसे निवृत्त कर्मचारियों की संख्या बेहद कम है। आगे कहा है 2013 में निर्धारित किए गए न्यूनतम पेंशन एक हज़ार रुपये महीना को बढ़ाकर साढ़े सात हज़ार रुपये किया जाए, साथ में इसे महंगाई भत्ते के साथ जोड़ा जाए। मात्र एक हज़ार रुपये महीना से पति पत्नी का गुजारा इस महंगाई में असंभव है। विधवा पेंशन को सौ परसेंट दिया जाए। उच्च पेंशन के मामलों को सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के अनुसार त्वरित गति से बिना किसी भेदभाव के निराकृत करें और सभी पेंशन धारकों को चिकित्सा सुविधा प्रदान की जाए। तो दोस्तों देखा जाए तो इनकी मांगे जो हैं वो बिल्कुल जायज़ हैं, जिन्होंने अपनी पूरी जवानी देश सेवा में गुजार दी, उन्होंने पूरी लगन से मेहनत से काम किया ताकि उनका बुढ़ापा अच्छे से गुजर बजर हो सके। देखते हैं सरकार इस पर ध्यान देती है या नहीं। वीडियो अपने साथी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।